Hello all of you and welcome back again. आज का हमारा जो वीडियो है वो मई और जून 2021 के अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी का पार्ट फाइव है। इससे पहले हम पार्ट फोर तक के जो हैं वीडियोस को बना चुके हैं, जिसके अंदर हमने राष्ट्रीय परिदृश्य तक की चीज़ों को कवर कर लिया था। आज उसी राष्ट्रीय परिदृश्य के अंदर जो रिमेनिंग आर्टिकल्स हैं उनको हम कंटिन्यू करेंगे। ये जितनी भी मैगजीन का जो हम एनालिसिस करते हैं ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जैसे कि RAS है या फिर rpsc के अदर एग्जाम्स है, इवन जो यूपीएससी का एग्जाम है उसमें भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो जो लोग न्यूज़पेपर कंटिन्यू पढ़ रहे हैं उनके लिए ये मैगजीन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें न्यूज़पेपर में होती है वो उसका एक अच्छा खासा इसमें जो है संकलन आपको देखने को मिलता है। इस मैगजीन को आप फिजिकल फॉर्म में ख़रीद लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ताकि आपको नोट्स बनाने में, रिवाइज़ करने में ज़्यादा आसानी रहे। आ, फिर भी अगर आप जो है चाहें तो हमारा टेलीग्राम चैनल है study for R S and I S, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट जो पीडीएफ है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और जो भी आपके एग्ज़ाम अपडेट्स होते हैं वो सभी हम वहाँ पर आपको अवेलेबल करवाते हैं। तो आप उस चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप इंस्टाग्राम पर या फिर आ, हमारे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला न्यूज़ आर्टिकल है, भारत सरकार करेगी नौ देशों में वन स्टॉप सेंटर की स्थापना। तो पहली चीज़ तो यह है कि वन स्टॉप सेंटर जो है ये होता क्या है। तो वन स्टॉप सेंटर का मतलब ये है कि कोई भी आ, कोई भी समस्या या परेशानी होती है तो उसके लिए जितनी भी फैसिलिटीज़ होती हैं वो एक ही जगह पर प्रोवाइड करवा दी जाएँ, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये वन स्टॉप सेंटर है ये महिलाओं के लिए बन रहा है, यानी वुमेन के लिए। महिलाओं के साथ में जो यौन शोषण की घटनाएँ हमें देखने को आती है पब्लिक प्लेस में और प्राइवेट प्लेसेस में, जैसे कि डोमेस्टिक वायलेंस के रूप में, तो उन सभी के लिए जो कंप्लेनिंग मैकेनिज्म है वो सभी जो चीज़ें हैं वो एक ही जगह पर आपको अवेलेबल होगी, जिसको हम वन स्टॉप सेंटर कहते हैं। भारत में कई सारे वन स्टॉप सेंटर जो है बनाए गए हैं और ये जो है निर्भया फंड जो है उसके द्वारा वित्त पोषित होते हैं, fully funded by the Nirbhaya fund. अभी जो सरकार ने अनुशंसा जिस पे ध्यान दिया है तो वो है नौ देशों के अंदर, ये स्टेट नहीं है ये देश हैं, देशों के अंदर जो है वन स्टॉप सेंटर्स जो हैं वो बनाए जाएंगे, ठीक है। और इसकी फंडिंग कौन करेगा, तो ministry of women and child development, यानी कि हंड्रेड परसेंट इसकी फंडिंग जो होगी वो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा जो है इसकी फंडिंग की जाएगी। अब वो जो नौ देश हैं वो कौन कौन से हैं, थोड़ा सा अगर आइडिया रहेगा तो हमें जो है काम आ सकता है। जैसे कि देखिए ये देश है जहाँ पर देखिए Australia, Bahrain, Canada, Kuwait, Oman, Qatar, Singapore, Saudi Arabia और यूएई, ठीक है। सऊदी अरब को अरेबिया को छोड़कर प्रत्येक देश में एक केंद्र होगा। सऊदी अरेबिया में दो केंद्र जो है वो स्थापित किए जाएंगे। यहाँ पर दो केंद्र होंगे, बाकी सब में एक एक केंद्र जो है वो स्थापित किया जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है कि ये जो वन स्टॉप सेंटर है इसकी जो अनुशंसा है यानी रिकमेंडेशन है, ये 2013 के अंदर एक आयोग था जिसका नाम था उषा आयोग।
या उषा कमीशन, कमीशन जिसको कहेंगे, उनके द्वारा जो है इसकी सिफारिश की गई थी कि ऐसे वन स्टॉप सेंटर्स जो हैं वो महिलाओं के लिए बनाए जाने चाहिए। इसीलिए सरकार ने उसको रिकमेंडेशन को मानते हुए हमारे पूरे देश के अंदर कई सारे वन स्टॉप सेंटर बनाए थे और ये जो है हंड्रेड परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा फंडेड होते हैं, ठीक है। तो ये महिलाओं से रिलेटेड एक जो है एक प्रोग्राम है या स्कीम आप जिसको समझ लीजिए, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये हमारे कहीं पर भी हमें लिखने के काम आ सकता है। नेक्स्ट हम आर्टिकल देखेंगे, भारत और इसराइल ने कृषि में सहयोग के लिए तीन साल की कार्य योजना पर जो है वो हस्ताक्षर किया है। अच्छा, आप जानते हैं कि इसराइल जो है वाटर कंजर्वेशन में, क्योंकि इसराइल के अंदर पानी की कमी है, पानी कम है वहाँ पर, और कृषि के अंदर नए नए प्रयोग जो है वो करता है। अगर आप यूट्यूब में देखेंगे इसराइल की कृषि के ऊपर तो आप देखेंगे कि जो ये आपने पढ़ा होगा टपक सिंचाई, जिसको हम कहते हैं ड्रिप इरिगेशन, और ये सारी जो चीज़ें हैं स्प्रिंकलर इरिगेशन और ये जो चीज़ें हैं ये सब इसराइल की टेक्निक्स हैं, ठीक है। तो इसराइल से जो हमने टेक्निक सीखी है उसके लिए ही आगे और इन्होंने एक जो है कोऑपरेशन के लिए हस्ताक्षर किए हैं, एक कार्य योजना पर हस्ताक्षर किए हैं। अब देखिए इसमें दो चीज़ें हैं, एक तो है कि इस तीन साल की कार्य योजना में स्थानीय स्तर पर किसानों को भारत इजराइल कृषि परियोजना उत्कृष्टता केंद्र यानी Indo Israel agricultural project centres of excellence और भारत इजराइल उत्कृष्टता गांव यानी Indo Israel villages of excellence के माध्यम से जो है वो लाभ प्राप्त होगा। अब ये दो चीज़ें बनाई जाएगी। पहला तो क्या है, एक्सीलेंस सेंटर। एक्सीलेंस सेंटर क्या होता है, जो किसान हैं उनको ट्रेनिंग दी जाना प्रॉपर। आज भी हमारे जो किसान हैं क्योंकि वो पढ़े लिखे ज़्यादा होते नहीं हैं, तो उनको जो है अच्छे सीड्स खरीदने में, फर्टिलाइज़र्स में और जो मुनाफे वाली जो खेती होती है उसके बारे में जानकारी दी जाना काफ़ी ज़रूरी होता है, यानी इनको ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यही डिफरेंस है हमारे यहाँ के किसानों में और जो अदर कंट्रीज़ यानी कि जो डेवलप्ड कंट्रीज़ है वहाँ के किसानों में, कि वो प्योरली प्रोफेशनल फार्मिंग करते हैं। प्रोफेशनल फार्मिंग का मतलब क्या है कि वहाँ पर सीड्स जो होते हैं वो बेटर क्वालिटी के होते हैं जो ज़्यादा प्रोडक्टिविटी दे सके। लैंड जो होती है वो उनकी free of any type of क्या कहते हैं उसको वीड्स और जो कहते हैं ट्रीज़ वगैरह जो होती है वो वहाँ पर नहीं होती। जैसे आप यूएसए के फार्म्स देखेंगे तो वहाँ पर वो लोग बड़े-बड़े लैंड के अंदर जो है फार्मिंग करते हैं और वहाँ पर ट्रीज़ नहीं होती है बीच में, क्योंकि फिर जो है इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक जो आपके इक्विपमेंट्स होते हैं उसके द्वारा जो है उसकी हार्वेस्टिंग की जाती है। तो ये सारी चीज़ें जो है इसकी ट्रेनिंग भारत में ज़रूरी है, दूसरी इंफ्रास्ट्रक्चर की भी ज़रूरत है। तो इसके लिए पहला तो है एक्सीलेंस सेंटर बनाए जाएंगे और दूसरा है भारत इजराइल उत्कृष्टता गांव जो है इस प्रकार के बनाए जाएंगे। अब उत्कृष्टता गांव क्या चीज़ है, तो देखिए इसमें ऐसा होगा कि जैसे किसी गांव को सेलेक्ट करके, जैसे मान लीजिए कहीं पर पोटेंशियल ज़्यादा है, किसी गांव के अंदर पोटेंशियल है कि वहाँ पर जो है कोई अच्छी तरीके की फार्मिंग की जा सकती है, मुनाफे की खेती की जा सकती है। जैसे हम देखते हैं कि जो है कई सारे महाराष्ट्र के गांव हैं जैसे जो है जहाँ पर पानी और सॉइल जो है अच्छी उपलब्ध है, तो वहाँ पर जो है इस प्रकार की जो है इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको डेवलप किया जाएगा उन गाँवों के अंदर, ताकि जो है कृषि के अंदर जो है उत्कृष्टता प्राप्त की जा सके।
तो अब देखिए इसके अंदर पिचहत्तर गाँवों में तेरह उत्कृष्टता केंद्र जो है वो शामिल हैं, तो ये हम देख सकते हैं यहाँ पे। अब देखिए पूरे भारत में, पूरे भारत के बारह राज्यों में उनतीस जो है परिचालन केंद्र हैं जो स्थानीय परिस्थितियों के अनुसार इजरायली कृषि प्रौद्योगिकी के साथ प्रगतिशील सघन खेतीबाड़ी को लागू करते हैं। अब देखिए ये जो चीज़ें हैं ये डायरेक्ट आपके प्रीलिम्स में आपसे कोई नहीं पूछेगा, लेकिन ये क्या है कि कभी हम मेंस का आंसर लिखते हैं तो उसमें हमारे लिखने में काम आ सकते हैं, तो इसलिए इसको इस तरीके से हमको याद रखना है। फिर नेक्स्ट देखिए, जनजातीय स्कूलों के डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए संयुक्त पहल को लेकर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर। तो देखिए जनजातीय स्कूल क्या है, जनजातीय का मतलब होता है शेड्यूल ट्राइब्स। इनके लिए 1997 और 98 के दौरान ई एम आर एस की स्थापना की गई, यानी कि एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल्स। इसके अंदर क्या है कि जो शेड्यूल ट्राइब्स के जो बच्चे होते हैं उनको पढ़ाया जाता है और उनको उच्च शिक्षा के लिए जो है वो तैयार किया जाता है, उनको स्किल्स दिए जाते हैं, उनको मेन स्ट्रीम में लाने के लिए प्रयास किए जाते हैं। तो अभी यहाँ पर जो है इसको कई जो स्कूल्स हैं, जैसे कि ढाई सौ स्कूल्स जो हैं इनको किसने, माइक्रोसॉफ्ट ने जो है अभी गोद लिया है। माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट जो कंपनी है उसने गोद लिया है। तो वो क्या करेगा, यहाँ पर जो शिक्षक हैं उनको टेक्नोलॉजी के अंदर जो है थोड़ा दक्ष बनाएगा ताकि बच्चों के अंदर टेक्नोलॉजी जो है वो जा सके और इनके जो है एक्सेलेंस के लिए जो है ये कार्य करेगा। ठीक है, नेक्स्ट हमारा आर्टिकल है, भारतीय सेना ने सिक्किम में किया पहले ग्रीन सोलर एनर्जी प्लांट का लॉन्च। ठीक है, तो भारतीय सेना ने अपने सैनिक दलों के लिए नवीनीकरण ऊर्जा, जो हमारी इंडियन आर्मी है उन्होंने अपनी आर्मी के लिए जो है रिन्यूएबल एनर्जी का दोहन करने के लिए उत्तरी सिक्किम, सिक्किम जो है वहाँ पर पहला ग्रीन सोलर एनर्जी प्लांट जो है उसको स्थापित किया है। अब इसकी कैपेसिटी कितनी है वो तो हम रहने देते हैं। सोलह हज़ार फीट की ऊंचाई पर 56 केवीए की क्षमता वाला ग्रीन एनर्जी प्लांट जो है वेनेडियम आधारित बैटरी टेक्निक का जो है उपयोग करेगा और इसको आईआईटी बॉम्बे द्वारा जो है इसको बनाया जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है, अच्छा इसमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सिक्किम सॉरी भारतीय सेना ने पहला अपना जो ग्रीन सोलर एनर्जी प्लांट है वो कहाँ पर स्थापित किया, तो हम बता सकते हैं कि सिक्किम में इसको जो है स्थापित किया गया है। फिर नेक्स्ट है भारत ब्रिटेन वर्चुअल शिखर सम्मेलन। तो देखिए भारत और ब्रिटेन के जो इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर ये हमारा पोर्शन आता है। पिछले साल अगर आप आरएस का मेंस का एग्जाम देखेंगे तो वहाँ पर जो है इसके ऊपर क्वेश्चन भी पूछा गया था, तो यहाँ पर इसलिए इसको हम थोड़ा सा जो है ढंग से पढ़ लेते हैं। तो देखिए इसमें जो वर्चुअल वार्ता हुई है उसमें इन्होंने 2030 तक का जो है रोड मैप जो है वो बनाया है। उसके अंदर कहा है कि हमारे जो द्विपक्षीय संबंध हैं उनको बढ़ा करके व्यापक रणनीतिक साझेदारी का रूप दिया जाएगा, यानी कि स्ट्रेटेजिक जो कोऑपरेशन होता है, स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन, उसका, उसको जो है इसमें कन्वर्ट किया जाएगा। और इसमें अगले 10 वर्षों में दोनों देशों के बीच में क्या-क्या जो है पारस्परिक संपर्क होंगे, व्यापार कैसा होगा, अर्थव्यवस्था कैसी होगी, उसका एक जो है पूरा इन्होंने रोड मैप तैयार किया है। फिर देखिए इनका एक लक्ष्य भी है कि क्या-क्या इनके महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उसमें लक्ष्य देख लेते हैं। इनका लक्ष्य है कि द्विपक्षीय व्यापार को दुगना से भी अधिक करने का एक महत्वाकांक्षी लक्ष्य तय किया है और एक उन्नत व्यापार साझेदारी यानी इन्हेंस्ड ट्रेड पार्टनरशिप का भी शुभारंभ इन्होंने किया है।
फिर है ग्लोबल इनोवेशन पार्टनरशिप की घोषणा भी इन्होंने की है, जिसका उद्देश्य होगा चुनिंदा विकासशील देशों को समावेशी भारतीय नवाचारों का हस्तांतरण करने में आवश्यक सहयोग प्रदान करना। इस दिशा में शुरुआत अफ्रीका से की जाएगी। फिर है भारत और ब्रिटेन ने comprehensive partnership on migration and mobility का भी शुभारंभ किया है, जिससे दोनों देशों के बीच विद्यार्थियों एवं प्रोफेशनलों की आवाजाही के लिए भी एक अधिक जो है अवसर उपलब्ध करवाए जाएंगे। तो ये एक थोड़ी हालांकि इतना important prelims point of view से नहीं है, लेकिन एक बेसिक चीज़ है कि भारत और ब्रिटेन के अगर संबंधों पे आपके लिखने के लिए कुछ आए तो आप जो है इस तरीके से इसको लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, भारत की यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों की संभावित सूची में छह स्थान जो है वो शामिल किए गए हैं। तो कौन-कौन से स्थान हैं जिनको जो है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर जो है इंक्लूजन मिला है। तो सबसे पहले देखिए, गंगा घाट वाराणसी, कांचीपुरम का मंदिर तमिलनाडु, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश, नर्मदा घाटी में भेड़घाट लामेता घाट जबलपुर मध्य प्रदेश में, और मराठा मिलिट्री आर्किटेक्चर महाराष्ट्र में, और हायर बेंकल महापाषाण स्थल ये कर्नाटका में। तो ये सारे हमको याद रखने हैं, इनके ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उपयुक्त चयनित स्थल विश्व धरोहर स्थलों की संभावित सूची में एक वर्ष तक बने रहेंगे। इसके बाद सरकार को एक नामांकन दस्तावेज तैयार करना होगा, जिस पर यूनेस्को की विश्व विरासत समिति द्वारा विचार किया जाएगा। यानी कि ये हमारे सरकार के द्वारा रिकमेंडेड कुछ स्थल हैं और इसके बाद में जो है इनको अगर पूरी तरीके से इनकी जो है जो भी टर्म्स और कंडीशन होती है उस पर अप्लाई होते हैं, तब जो है इनको विश्व धरोहर स्थलों के अंदर जो है वो नामांकित कर लिया जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल है वो असम के बारे में है। तो असम के अंदर आप सभी जानते हैं कि सबसे ज़्यादा बाढ़ग्रस्त एरिया जो है वो असम है। तो वहाँ पर अभी जो है असम ने flood reporting and information management system, जिसको हिंदी में कहते हैं रियल टाइम फ्लड रिपोर्टिंग और सूचना प्रबंधन प्रणाली जो है, इसको अपनाने, डिजिटल रियल टाइम जो फ्लड रिपोर्टिंग प्रणाली जो है इसको अपनाने वाला भारत का पहला राज्य जो है वो असम बन गया है। यानी कि अब डिजिटल रूप से वो पता कर लेगा कि भाई किस तरीके किस तरफ जो है बाढ़ के आने के अनुमान जो है वो ज़्यादा है। इसके साथ ही असम में बाढ़ के दौरान प्रभाविक प्रभाव संकेतकों का पता लगाने के लिए डिजिटल रिपोर्टिंग प्रणाली को अपनाने वाला वह पहला राज्य जो है वो बन गया है। तो फ्लड के बारे में जो डिजिटल जानकारी है उसको बनाने वाला राज्य जो है वो कौन सा है बन गया है, असम पहला राज्य बन गया है। अब जो ये फ्लड रिपोर्टिंग जो है ये flood reporting and information management system है, इसका जो है इसको बनाने में दो एजेंसियों का हाथ है। एक तो है Assam state disaster management agency और दूसरा है यूनिसेफ। इनके द्वारा संयुक्त रूप से जो है इसको विकसित किया गया है। अब ये क्या करेगा कि यह नई प्रणाली असम में बाढ़ के स्तर को दैनिक आधार पर रिपोर्ट करेगी। नई प्रणाली वेब और मोबाइल एप्लीकेशन तकनीक द्वारा संचालित रहती है और यह प्रणाली परिभाषित स्तरों पर तत्काल अलर्ट आधारित सत्यापन, स्रोत पर इंफॉर्मेशन फीडिंग और स्वचालित संकलन को सक्षम बनाएगी। यानी कि ये जो है आपका जहाँ पर भी जो कहते हैं ना रियल टाइम इंफॉर्मेशन जो है वो उपलब्ध कराने में सहायता करेगी। यानी टेक्नोलॉजी का यूज़ जो है हम यहाँ पर कर रहे हैं। तो यूपीएससी का अगर आप पेपर देखेंगे तो डिजास्टर मैनेजमेंट आपको वहाँ पर पढ़ना है, तो ये मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, डिजास्टर मैनेजमेंट में। फिर है नेक्स्ट हमारे लिए आर्टिकल है। सो नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो है हमारा लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन स्कीम के तहत पहला जैविक प्रमाणीकरण जारी। तो देखिए एक स्कीम है जिसके अंदर जो एरियाज़ होते हैं, जो क्षेत्र होते हैं, उनको जैविक प्रमाणीकरण दिया जाता है। जैविक प्रमाणीकरण का मतलब क्या होता है कि वहाँ पर जैविक खेती की जा सकती है। ऐसे क्षेत्र अलॉट किए जाते हैं जहाँ पर रसायन मुक्त वो क्षेत्र होते हैं और जहाँ पर जैविक जो खेती होती है यानी ऑर्गेनिक फार्मिंग जो होती है वो की जा सकती है। अच्छा, इसी के तहत मैं आपको बता दूँ कि पहला ऑर्गेनिक हमारा जो राज्य है वो सिक्किम है। अगर पूछ लिया जाए भारत में पहला पूर्णतः ऑर्गेनिक राज्य कौन सा है तो वो सिक्किम राज्य है। ऑर्गेनिक खेती का मतलब होता है कि जहाँ पर आप बिना किसी रसायन के, बिना किसी फर्टिलाइज़र्स के जो है खेती करते हैं। जैसे वहाँ पर यूरिया वगैरह का उपयोग नहीं किया जाता है। वहाँ पर जैसे गोबर की खाद है, नीम ऑयल है, नीम सीड्स है, नीम कोटेड सीड्स है, इन सब का प्रयोग करके जो है खेती की जाती है। तो देखिए लार्ज एरिया सर्टिफिकेशन एक स्कीम है, उसके तहत अभी तक का सबसे बड़ा एरिया जो जैविक प्रमाण पत्र के द्वारा सर्टिफाइड किया गया है वो है Car Nicobar and Nancowry groups of islands, ठीक है। कार निकोबार और नन कावरी ग्रुप्स ऑफ आइलैंड्स ये कहाँ पर है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के अंदर ये सिचुएटेड है। तो इससे पहले भी कई राज्यों को, कई राज्यों के क्षेत्रों को जो है जैविक प्रमाण पत्र दिया गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तरी पूर्वी राज्यों, झारखंड, छत्तीसगढ़ का आदिवासी बेल्ट, राजस्थान के रेगिस्तानी जिले, ये सब जो है कृषि कृषि क्षेत्र हैं जो रासायनिक वस्तुओं के उपयोग से मुक्त हैं और ये क्षेत्र जैविक खेती के लिए प्रमाणित हो सकते हैं, ठीक है। तो इनको भी प्रमाणित किया जा सकता है, सॉरी है नहीं, इनको भी किया जा सकता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, अच्छा अगर जैविक खेती के ऊपर और कुछ पूछ लिया जाए तो हम इसमें और भी चीज़ें पॉइंट जो है ऐड कर सकते हैं कि भारत में अब 30 लाख हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र जैविक प्रमाणीकरण के तहत पंजीकृत है। अंतर्राष्ट्रीय सर्वेक्षण के अनुसार जैविक कृषि भारत भारत जैविक कृषि में भारत क्षेत्रफल के मामले में पाँचवें स्थान पर है और कुल उत्पादकों की संख्या के मामले में शीर्ष पर है, ठीक है। यानी कि अगर हम जैविक उसकी बात करें एरिया की तो हमारा पूरा वर्ल्ड के अंदर फिफ्थ नंबर पे स्थान आता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं, ये वाला जो है ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, इसको हम छोड़ सकते हैं। फिर नेक्स्ट है, महाराष्ट्र को मिली भारत की पहली floating storage and regasification unit, तो इसको हम देख लेते हैं। तो देखिए ये जो है रीगैसिफिकेशन क्या होता है पहले तो हमें ये पता होना चाहिए। तो देखिए जो लिक्विफाइड नेचुरल गैस जो होती है, यानी कि हमें किसी नेचुरल गैस को अगर कहीं से कहीं ट्रांसफ़र करना हो तो हम वो नेचुरल गैस को लिक्विड फॉर्म में लेकर के आते हैं। फिर इस लिक्विड को जो है हम दोबारा से गैस जब बनाते हैं उसको हम कहते हैं रीगैसिफिकेशन, ठीक है। यानी दोबारा गैस बनाने की इसकी प्रक्रिया जो होती है उसको रीगैसिफिकेशन कहा जाता है। तो देखिए हमारे यहाँ पर जो पहला भारत के अंदर जो पहला floating storage and regasification unit बना है वो कहाँ बना है? महाराष्ट्र में बना है। तो महाराष्ट्र का जो जयगढ़ टर्मिनल है वहाँ पर जो है इसको बनाया जाएगा और इसके लिए floating storage and regasification unit, जिसको आप एफ एस आर यू यहाँ पर पढ़ रहे हैं, तो ये एक तरीके से क्या है, एक शिप है, ये एक शिप है, जहाज़ है जो कि इस लिक्विफाइड यानी एल एन जी को जो है अपने साथ में लेकर के आएगा। तो अब ये जो एल एन जी है ये कहाँ से लेकर के आया है? तो सिंगापुर का जो केपल शिपयार्ड है वहाँ से इसको रवाना किया गया था और महाराष्ट्र के जयगढ़ टर्मिनल पर जो है इसको उतारा गया। ठीक है, उसके अलावा अगर आप देखें यहाँ पर, तो यहाँ पर जो है ये पाइपलाइन ग्रिड तो छोड़िए, हाँ ये जो एल एन जी टर्मिनल है, एल एन जी टर्मिनल जो है ये हमारे भारत के पश्चिमी घाट में जयगढ़ पोर्ट में स्थित है और ये बंदरगाह जो है 24 घंटे सातों दिन जो है परिचालित रहता है। गहरे पानी का एक निजी बंदरगाह है, प्राइवेट बंदरगाह है और इस टर्मिनल को 2017 के अंदर जो है वो बनाया गया था। ठीक है, तो ये हम ध्यान में रखेंगे कि पहला फ्लोटिंग जो है ये रीगैसिफिकेशन जो टर्मिनल है ये कहाँ पर बना है, तो ये महाराष्ट्र के अंदर इसको जो है बनाया गया है। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं रायसीना डायलॉग। तो देखिए इसमें क्या है, अब देखिए जो रायसीना डायलॉग है, ये रायसीना डायलॉग जो है इसका, इसको 2016 में ही स्टार्ट किया था एक्चुअली। और ये जो है जितने भी जियो पॉलिटिकल इशू होते हैं, जियो पॉलिटिकल या जियो इकोनॉमिक, भू राजनीतिक या भू आर्थिक जो मुद्दे होते हैं उन पर चर्चा करने के लिए जो है एक प्लेटफॉर्म जो है ये प्रदान करता है। तो इस बार तो कोविड के चक्कर में ये वर्चुअल ही हुआ था। इस बार का थीम है इसका viral world outbreaks outliers and out of control. इसको, हाँ, इसके आयोजकों का नाम याद रखिएगा कि ये क्वेश्चन जो है यूपीएससी में पूछा जा चुका है। ठीक है, तो आयोजक कौन है इसके? तो इसके आयोजक है भारत सरकार में विदेश मंत्रालय और दूसरा है ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन ORF। ठीक है, तो ये हमको याद रखना है कि इसके, इसका आयोजन किसके द्वारा होता है, तो विदेश मंत्रालय के द्वारा और ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन के द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। इस बार के अगर देखा जाए तो इसमें हालांकि ये कोई नहीं पूछेगा कि कौन इसका जो है चीफ ऑफ गेस्ट था, चीफ गेस्ट था। ये जैसे कि यहाँ पे रवांडा के राष्ट्रपति थे और डेनमार्क के प्रधानमंत्री जो थे यहाँ के मुख्य अतिथि थे, लेकिन ये कोई नहीं पूछेगा आपको यहाँ पे। क्या क्या इनमें पांच प्रमुख विषयों पर इन्होंने बात की, तो संयुक्त राष्ट्र का पुनर्गठन और उसके बाद और आपूर्ति श्रृंखला का विविधीकरण यानी कि जो सप्लाई चेन्स होती है उसमें डाइवर्सिफिकेशन कैसे किया जाए और इसको सुरक्षित कैसे बनाया जाए, वैश्विक जन अहितकारी संगठनों और सरकार की जिम्मेदारी तय करना, महामारी की गलत सूचना का प्रसार, शक्तिशाली आकाओं के दौर में सच से दूर विश्व और हरित प्रोत्साहन, लिंग आधारित निवेश, विश्व वृद्धि और विकास पर परिचर्चा की गई। हालांकि ये भी आपसे जो है कोई भी नहीं पूछेगा, इसमें सिर्फ प्रीलिम्स के रिलेटेड फैक्ट्स आ सकता है कि रायसीना डायलॉग से आप क्या समझते हैं, या फिर आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो है रायसीना का अभी जो, क्योंकि अभी तो देखो वर्चुअल हुआ था, जगह के जगह के बारे में कुछ पता नहीं है और ये क्या किससे रिलेटेड है ये ज़रूर पूछा जा सकता है, और इसकी जो है आयोजन जो है वो कौन करवाता है ये पूछा जा सकता है। फिर है भारतीय दिवाला और शोधन अक्षमता बोर्ड प्री पैक्ड दिवाला निपटान प्रक्रिया नियमन 2021 अधिसूचित।
तो देखिए ये जो सरकार के द्वारा अभी अधिसूचित किया गया है जिसको हम कहते हैं pre packed packaged insolvency resolution process, तो ये जो है जो दिवालिया जो बैंक्रप्सी लॉ आया था उसी के तहत इसको बनाया गया है। इसका उद्देश्य है संहिता, इस उद्देश्य इसका उद्देश्य है सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमों के रूप में वर्गीकृत कॉरपोरेट व्यक्तियों के लिए वैकल्पिक दिवाला समाधान की रूपरेखा को जो है उपलब्ध करवाना, ठीक है। यह पहल विश्वास के मॉडल पर और संशोधनों पर आधारित है जिसमें ईमानदार सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमियों का सम्मान करने पर बल दिया गया है। इससे समाधान तो होगा ही, कंपनी का स्वामित्व भी उनके पास ही बना रहेगा। इसके तहत छोटे और मझौले इकाइयों के अंतर्गत आने वाले कर्जदार कारोबारियों कारोबारियों को प्री पैक्ड पैकेज्ड दिवाला निपटान प्रक्रिया की सुविधा जो है वो मिल पाएगी। तो ये इसके तहत जो है वो किया जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं। सो नेक्स्ट हमारा जो आर्टिकल है वो है असाध्य रोगों के लिए राष्ट्रीय नीति जो है उसको बनाया गया है। असाध्य रोग यानी होते हैं रेयर डिजीजेज, ऐसी बीमारियां जो कि लाखों में एक को होती है या करोड़ों में एक जने को जो बीमारियां होती है उनको दुर्लभ बीमारी कहा जाता है। तो इसके लिए एक नई पॉलिसी हमारी सरकार के द्वारा बनाई गई है। देखते हैं इस पॉलिसी के तहत क्या क्या है। अब देखिए एक चीज़ और है कि हम सभी आर्टिकल्स को, लगभग सभी आर्टिकल्स हम रीड करते हैं, कुछ आर्टिकल्स होते हैं जिनको हम छोड़ देते हैं। अब ऐसा हम क्यों करते हैं, इसके पीछे एक रीज़न है। हर आर्टिकल में अगर हम ये सोचें कि इससे प्री का कौन सा सवाल निकल रहा है या फिर इसी पे सवाल बनेगा इसीलिए हम पढ़ें, तो इससे हमारी नॉलेज जो होती है वो शॉर्ट हो जाती है। हम शॉर्ट हैंड रह जाएंगे उसमें, हमारा हाथ जो है ना वो हमेशा तंग रहेगा नॉलेज के बेसिस पर। तो इन्फॉर्मेशन जब भी हमारे दिमाग में जाए तो उससे हमारा क्या है कि विज़न ब्रॉड होता है। जैसे कि अभी ये राष्ट्रीय नीति है तो हो सकता है कि हमारे जैसे आर एस मेन्स के अंदर ये पूछे, लेकिन अदर एग्जाम्स में कोई नहीं पूछेगा इसको, ठीक है। यूपीएससी में हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए मेंस के पेपर में, लेकिन हो सकता है अदर एग्जाम्स में कोई ना पूछे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम इसको पढ़े ना। इसको पढ़ने से क्या होगा कि हमारा विज़न ब्रॉड होगा कि भाई स्वास्थ्य के क्षेत्र में हमारे देश में क्या-क्या कार्य किए जाते हैं। तो इसको देखते हैं हम आगे कि इसका उद्देश्य देखिए क्या है कि इस नीति का उद्देश्य दवाओं के देशी अनुसंधान और उसके स्थानीय उत्पादन पर अधिक ध्यान देने के साथ दुर्लभ बीमारियों के इलाज की उच्च लागत को कम करना है। क्योंकि रेयर डिजीज़, एक तो देखिए हमारे यहाँ पर हेल्थ के ऊपर पैसा बहुत खर्च, कम खर्च होता है, और एक बार अगर मान लीजिए कि एक अगर किसी मीडिया मिडिल क्लास से नीचे का जो वर्ग का व्यक्ति होता है, अगर उसको कोई बीमारी या ऐसे असाध्य रोग हो जाए तो पहली चीज़ तो सारी इनकम जो है घर की जितनी भी आमदनी है वो उसी इलाज में लग जाती है और फिर भी वो सही नहीं हो पाता, क्योंकि इलाज जो है हमारे यहाँ पे काफ़ी महंगा है। तो इसके लिए यहाँ पर जो कम करने के लिए इन्होंने कई कार्य योजनाएं बनाई है। पहला तो है बीमारियों का वर्गीकरण करना, कि जितनी भी बीमारियाँ हैं उनको तीन समूहों में वर्गीकृत कर दिया जाए। पहला समूह ऐसा हो जिसमें कि एक बार उपचार की आवश्यकता करने वाला ही विकार हो, यानी ऐसी बीमारी हो जिसको कि एक बार उपचार मिल जाए तो वो सही हो जाए। दूसरा है दीर्घकालिक या आजीवन उपचार की आवश्यकता वाले विकार, जिसको लाइफ टाइम के लिए ही इलाज चाहिए। तीसरा है ऐसे रोग जिनके लिए निश्चित उपचार उपलब्ध है लेकिन इनके उपचार की लागत जो है वो बहुत अधिक है, यानी कि उपचार तो हो सकता है लेकिन उस व्यक्ति के पास पैसा नहीं है कि वो उसका इलाज करा पाए। तो इस प्रकार के तीन समूह जो है इन्होंने बनाए हैं।
अब इस नीति से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य क्या है? तो देखिए, पहला यह है कि नीति में दुर्लभ बीमारियों की परिभाषा और देश के भीतर दुर्लभ बीमारियों से संबंधित अनुसंधान यानी रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए पर्याप्त डेटा उपलब्धता हेतु दुर्लभ बीमारियों की एक राष्ट्रीय स्तर के अस्पताल आधारित रजिस्ट्री की परिकल्पना की है, यानी कि नेशनल लेवल पर इनको, इन बीमारियों को जो है रजिस्टर किया जाएगा। फिर नीति का उद्देश्य उत्कृष्ट केंद्र यानी कि जो आप जानते हैं एक्सीलेंस सेंटर्स के रूप में वर्णित आठ स्वास्थ्य सुविधाओं के माध्यम से दुर्लभ बीमारियों से बचाव और उपचार के लिए तृतीयक स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं को मजबूत बनाना भी है। इसके लिए इन केंद्रों को निदान सुविधाओं के सुधार हेतु पाँच करोड़ तक की एकमुश्त वित्तीय सहायता भी जो है वो प्रदान की जाएगी। यानी कि जो एक्सीलेंस सेंटर्स जो बनाए जाएंगे, जो टर्शरी जो एक्सीलेंस सेंटर्स बनाए जाएंगे, इनको पाँच करोड़ रुपए तक की जो है एकमुश्त वित्तीय सहायता भी प्रदान की जाएगी। फिर तीसरा हम देखते हैं कि दुर्लभ बीमारियों के उपचार के लिए अम्ब्रेला योजना के तहत 20 लाख अम्ब्रेला योजना के अम्ब्रेला योजना के तहत जो है सॉरी दुर्लभ बीमारियों के उपचार के लिए राष्ट्रीय आरोग्य निधि के अम्ब्रेला योजना के तहत 20 लाख तक के वित्तीय समर्थन के लिए प्रावधान का प्रस्ताव है, जिनके लिए एकमुश्त उपचार की ज़रूरत होती है। इस वित्तीय सहायता के लिए लाभार्थियों को बीपीएल परिवारों तक ही सीमित नहीं रखा जाएगा, बल्कि इसका लग इसका लाभ जो है 40% जो पॉपुलेशन है उस तक जो है इसको बढ़ाया जाएगा और जितने भी लोग जन आरोग्य योजना के पात्र हैं उनको भी इसमें इंक्लूड किया जाएगा। नीति में एक क्राउड फंडिंग व्यवस्था की भी स्थापना की गई है, जिसमें कंपनी और लोगों को IT platform के माध्यम से वित्तीय समर्थन देने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। यानी कि अगर कोई कंपनीज हैं या फिर कोई लोग हैं, अगर वो डोनेशन करना चाहते हैं तो वो भी क्राउड फंडिंग के द्वारा इसके अंदर डोनेशन कर पाएंगे। ठीक है, तो अब इसमें और देख लेते हैं कि महत्वपूर्ण तथ्य क्या है। जो दिल्ली हाई कोर्ट है उसने केंद्र को एक दुर्लभ रोग समिति और निधि की स्थापना करने के लिए 2021 तक या उससे पहले इसके लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति को अंतिम रूप देने के लिए अधिसूचित करने का एक निर्देश दिया था। दिल्ली हाई कोर्ट ने यानी कि रिकमेंड किया था कि आप जो है इस प्रकार की कोई समिति बनाइए। कुछ दुर्लभ रोगों के जो उदाहरण है वो हम देख लेते हैं। एक है लाइसोसोमल स्टोरेज डिसऑर्डर, एक है पॉम्पे डिजीज़, एक है साइस्टिक फाइब्रोसिस, एक है स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी, फिर है एस्टीरियोजेनेसिस एम्फर एम्परफेक्टा और फिर है हेमोफीलिया। हेमोफीलिया तो हमने पढ़ा हुआ है, ये तो हम जानते हैं, बाकी और कोई बीमारी का नहीं पता है वही। ठीक है, फिर नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। अब देखिए, भारत जो है एक पहला विश्व का ऐसा देश बन गया है जहाँ पर एकीकृत सूचना स्वास्थ्य सूचना मंच जो है उसकी शुरुआत की गई है, जिसको कहते हैं इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफॉर्मेशन प्लेटफॉर्म। तो ये हमारा जो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय है उसने इसको जारी किया है। तो इसका अर्थ क्या है? तो देखिए, ये जो एकीकृत हमारा हेल्थ मंच है, प्लेटफॉर्म है, तो वर्तमान में इस्तेमाल किए जा रहे एकीकृत रोग निगरानी कार्यक्रम की अगली पीढ़ी का अत्यधिक परिष्कृत संस्करण है। यानी कि इससे पहले हमारे यहाँ पे था इंटीग्रेटेड डिजीज सर्वेलेंस प्रोग्राम, इसी को ही और उन्नत किया गया है। उन्नत करने का अर्थ क्या है? इसमें और बीमारियों को इंक्लूड कर लिया गया होगा कि भाई इनका सर्वेलेंस और अच्छे से हो। तो ये सारी चीज़ें जो है अपडेट की गई है इसमें। तो भारत विश्व का पहला देश है जिसने बीमारियों पर निगरानी की एक ऐसी एकीकृत प्रणाली जो है उसको अपनाया है। नए संस्करण में डेटा एंट्री के साथ साथ बीमारियों पर निगरानी संबंधी कार्यक्रम का भी प्रावधान है। जो पुराना कार्यक्रम था उसमें तो अठारह बीमारियां थी, अभी इसमें तैंतीस बीमारियों को इंक्लूड कर लिया गया है। और इस प्रणाली के जरिए रोगों के बारे में जो आंकड़े हैं वो डिजिटल रूप में तत्काल जो है यानी कि इमीडिएटली जो है वो उपलब्ध हो पाएंगे, ये इसका फ़ायदा होगा। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं, राष्ट्रपति ने दिल्ली के उपराज्यपाल को अधिक शक्ति देने वाले विधेयक को जो है वो मंजूरी दी है। इसके ऊपर मैंने कई सारे आर्टिकल्स जो है आपको टेलीग्राम पर शेयर किए थे, उनको भी आप ज़रूर से देखिएगा। तो देखिए दिल्ली में उपराज्यपाल की शक्तियों को क्यों बढ़ाया गया है। देखिए सबसे पहली चीज़ तो आप ये जानिए कि दो ही यूनियन टेरिटरी यानी कि जो आपका क्या कहते हैं उसको संघ शासित प्रदेश ऐसे हैं जहाँ पर जो है लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि विधानसभा है। एक तो है आपका पुडुचेरी और दूसरा है आपका दिल्ली, ठीक है। और दिल्ली जो है वो आपका राष्ट्रीय कैपिटल यानी नेशनल कैपिटल टेरिटरी के अंतर्गत भी आता है, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र। अब यहाँ पर जो है आपको पता ही है कि वहाँ पर अरविंद केजरीवाल यानी आम आदमी पार्टी की सरकार है। तो केंद्र सरकार और जो राज्य सरकार है उसमें टसल चलता है। टसल यानी कि होता है कि कई मुद्दों पर जो है एक एक मत नहीं बना पाते हैं वो। जैसे कि मान लीजिए आयुष्मान भारत योजना है, तो वो केंद्र सरकार ने कहा कि आप आयुष्मान भारत योजना लागू कीजिए, जबकि वहाँ की सरकार ने कहा कि हमारे यहाँ पे ऑलरेडी मोहल्ला क्लिनिक है तो हम यहाँ पर ये योजना लागू नहीं करेंगे। तो इस प्रकार की चीज़ों से बचने के लिए, क्योंकि आप जानते हैं कि दिल्ली जो है काफ़ी सेंसिटिव एरिया है, वहाँ पर जितने भी हमारे विदेशों के जो संबंध हैं वहाँ पर विदेशों के जितने भी जो क्या कहते हैं आपको एम्बेसडर्स हैं वो वहीं पर रहते हैं, उन सब की एम्बेसी वहीं पर है, ठीक है। इसराइल की, यूएसए की, सबकी एम्बेसी वहाँ पर है। तो वहाँ पर जो भी होता है ना, एक एलिट क्लास का जो आदमी होता है वो जो दिल्ली में देखेगा वही सोचेगा कि पूरे भारत में वही हो रहा है। तो दिल्ली को कंट्रोल में रखना काफ़ी ज़रूरी है सरकार के लिए। तो इसीलिए जो है उन्होंने वहाँ पर राज्यपाल की जो उपराज्यपाल जो है वहाँ के आ, उसकी जो शक्ति है उसको बढ़ाया है। तो उन्होंने एक बिल पास किया है जिसका नाम है दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र विधेयक 2021, इसको मंजूरी दी है। इसमें दिल्ली के उपराज्यपाल के अधिकार बढ़ाने का प्रावधान किया गया है। इस विधेयक को हाल ही में संसद के बजट सत्र में मंजूरी जो है वो दे दी गई थी। तो देखिए इससे क्या किया गया है कि इससे पहले का जो अधिनियम था 1991 का, उसमें संशोधन किया गया है। नए संशोधन के अनुसार विधानसभा द्वारा बनाए जाने वाले किसी भी कानून में उल्लेखित सरकार का अर्थ जो है अब क्या होगा, उपराज्यपाल, ठीक है। यानी कि कोई भी अगर कानून विधानसभा वहाँ की पारित करती है तो वहाँ सरकार का मतलब चीफ मिनिस्टर नहीं है, कौन है, उपराज्यपाल। विधेयक में यह सुनिश्चित करने का प्रावधान किया गया है कि उपराज्यपाल को आवश्यक रूप से संविधान के अनुच्छेद 239 क के खंड चार के अधीन सौंपी गई शक्ति का उपयोग करने का अवसर मामलों में चयनित प्रवर्ग में दिया जा सकेगा, ठीक है। तो इसके अलावा भी कई सारी इसमें चीज़ें थी जो आप जो है जो मैंने आर्टिकल शेयर किए हैं टेलीग्राम पे, वहाँ पर भी और देख सकते हैं। हालांकि ये जो है आपके पॉलिटी के मेंस के अंदर लिखने में काम आ सकता है, पॉलिटी मेंस का यहाँ पर क्वेश्चन बनता है, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं स्पुतनिक फाइव। अब ये क्या है इसको देखते हैं। तो देखिए स्पुतनिक वी जो है ये आपकी आ, हमें पता है कि कोरोना से जो है, कोरोना संक्रमण के चलते कई सारी वैक्सीन्स बनी थी, जिसमें एक है कोविशील्ड, जो कि कई लोगों को अभी हमने कोविशील्ड ही लगवाई है। तो कोविशील्ड जो है वो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा निर्मित है। कोवैक्सीन जो है वो भारत बायोटेक के द्वारा है और ये जो स्पुतनिक फाइव है या स्पुतनिक वी है सॉरी, तो इसको जो है आपके रशिया के द्वारा जो है इसको आयातित किया गया है और इसकी पहली डोज जो है वो हैदराबाद के अंदर इसको लगाया भी गया है। ठीक है, तो अभी इसकी आपूर्ति की जाएगी और इसको खरीदने वाला जो है यहाँ पर रेड्डी लेबोरेटरीज जो है हमारे भारत का, वो इसको आयात करेगा। ठीक है, तो अब देखिए इसको भारतीय औषध औषध महानियंत्रक यानी drugs controller of drugs controller general of India ने रूस के कोरोना जो वैक्सीन है उसको सीमित आपातकालीन उपयोग के लिए जो है वो मंजूरी दे दी है। तो हमारे यहाँ पर जो ये संस्था है drugs controller general of India, ये जो है इसको मंजूरी देता है। इसके बाद ही जो है कोई ड्रग्स जो है उसको भारत में लाया जाता है। तो अब कोवैक्सीन कोविशील्ड को कौन आ, किसने बनाया है ये आपको ध्यान में होना चाहिए और दूसरा स्पुतनिक वी जो है उसके बारे में भी पता होना चाहिए। फिर अब जो नेक्स्ट है हमारे पास में वो है नेशनल न्यूज़ इन शॉर्ट। इसको हम जो है नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे और उसके बाद में हमारा आर्थिक परिदृश्य बचेगा, तो इन दोनों को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आप बने रहिएगा चैनल के साथ में। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.